नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्सकाय इस बार गंगा दशेरा 24 मई को धूम धाम से मनाय जाएगा ऐसी मानिता है कि इस दिन गंगा मईया का धर्ती पर अफ्तरन हुआ था इस कारण बड़ी संख्या में लोग गंगा में सनान करके शाम को गंगा आरती करते हैं इस दिन घाट पर भक्त आस्ता की डुपकी लगाएंगे धर्मिक संस्थाओं की ओर से ये कारिक्रम आयोजित कर गंगा दशेरा मनाय जाएगा साथ ही पूरे दिन दान पूर्णिवा भंडारा आयोजित होगा गंगा दशेरा के दिन पानी का दान अवश्य करें ऐसी मानिता है कि इस दिन राजा भागिरत के प्रयास से गंगा मैया धर्ती पर अफ्तरित होई थी इस दिन मनुश्य को गंगा में सनान अवश्य करना चाहिए, शिफ का पूजन कर आर्थी करनी चाहिए, जल का दान करना चाहिए, इस दिन गरीबों और रहगीरों को पीने का पानी अवश्य पिलाना चाहिए, जितना अधिक पानी का दान करेंगे उतनी ही परिवार में शीतल जिनके परिवारों पर पित्रों का श्राप है उन्हें कम से कम 10 लीटर पानी वित्रित करना चाहिए। राजब भागिरत की तपस्या के बाद जब गंगा माता धर्ती पर आती हैं उस दिन जेश्ट शुक्ल पक्ष की दश्मी थी गंगा माता के धर्ती पर अफ्तरण के दिन को ही गंगा दशेरा के नाम से पूझा जाने लगा है। इस दिन गंगा नदी में खड़ी होकर जो गंगा स्त्रोच पड़ता है वो अपने सभी पापों से मुक्ती पाता है। इस वीडियो में फिलाल इतना ही। ऐसी ही अपडेट्स के लिए जुड़ी रहे बोल्सकाय से।